Welcome to Free Learn University. आज के वीडियो में बात करने वाले हैं जनवरी 2022 Session के बारे में। अगर आप जनवरी 2022 Session में एडमिशन लेना चाहते हैं तो आज से ये शुरू हो चुका है। आज 25 दिसंबर 2021 है। आज के दिन से आप लेकर 31 जनवरी 2022 तक एडमिशन के लिए अप्लाई कर सकते हैं। यह न्यूज़ सुबह ही अपडेट कर दिया गया था हमारे Telegram Channel पर, लेकिन कई सारे ऐसे स्टूडेंट हैं जो टेलीग्राम का इस्तेमाल नहीं करते हैं या फिर हमारे Telegram Channel पर ज्वाइन नहीं है, तो उनके लिए ये वीडियो को बनाया गया है। अगर आप जनवरी 2022 Session में एडमिशन के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो उसके लिए आपको पहले री रजिस्ट्रेशन करना पड़ेगा, रजिस्ट्रेशन करना पड़ेगा। री रजिस्ट्रेशन आपको एक साल बाद करना होता है। तो आपका जो लास्ट डेट है वो 31 जनवरी 2022 अभी तक शो कर रहा है, लेकिन हो सकता है इसको एक्सटेंड भी किया जाए, ठीक है। लेकिन अभी आप अप्लाई कर दीजिए ताकि आपको बाद में लेट ना हो। एस सी एस टी के लिए कुछ अलग प्रावधान होते हैं, तो उसके अगर आप बिलोंग करते हैं तो यूट्यूब पर आप सर्च कर लीजिए, कई सारे ऐसे वीडियोस आपको मिल जाएंगे जो इसके बारे में आपको बताते होंगे, या फिर आप इस लिंक पर आकर के देख सकते हैं। एडमिशन कैसे आप अप्लाई, एडमिशन का अप्लाई करने का लिंक आपको इस वीडियो को डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। यहाँ पर आप क्लिक करेंगे, click here for new registration अगर आप अप्लाई करना चाहते हैं। जैसे आप यहाँ पर क्लिक करेंगे उसके बाद आपके सामने ये पोर्टल ओपन होगा, स्टूडेंट रजिस्ट्रेशन फॉर्म। यहाँ पर आपको अपना यूजर नेम जनरेट करना होता है। यहाँ पर आपको अपना मोबाइल नंबर, आपका जो ओरिजिनल नेम है जो आधार से या फिर आपका एजुकेशनल डॉक्यूमेंट्स में मेंशन है वो डालना होता है, अपना mobile number, email ID, password, ये सारे डाल करके आपको वेरिफिकेशन करना होता है, फिर आप रजिस्टर करेंगे। यहाँ पर एक चीज़ याद रखिएगा, जब भी आप अपना यूजर नेम जनरेट करते हैं, यहाँ पर आपका यूनिक यूजर नेम होता है, वही आपका लाइफ टाइम तक रह जाता है। तो उस यूजर नेम को आप याद रखें या फिर कहीं पर नोट कर लें। कई बार ऐसा होता है हम लोगों के साथ, जब हम लोग एडमिशन ले लेते हैं तो बाद में यूजर नेम भूल जाते हैं, तो बाद में फॉरगेट यूजर नेम करना पड़ता है, फिर फॉरगेट पासवर्ड करना पड़ता है। तो ये सब प्रॉब्लम आपको बाद में ना हो, इसलिए एक जगह नोट करके रख लें, क्योंकि आपको बार बार ये काम पड़ेगा ही। जब भी आप लॉगिन करेंगे तो आपको यूजर नेम और पासवर्ड डालने पड़ेंगे, ठीक है। यहाँ पर आप जैसे आप रजिस्टर कर लेंगे तो फिर आपको लॉगिन करना है। लॉगिन कहाँ करेंगे, यहाँ पर आपके सामने रजिस्टर्ड यूजर लॉगिन का ऑप्शन आ रहा है, यहाँ पर आप क्लिक करके अपना यूजर नेम और पासवर्ड डालेंगे, फिर लॉगिन करेंगे। कैप्चा फिल करना होता है, कैप्चा फिल करने के बाद आप लॉगिन करेंगे। फिर यहाँ पर फिर से बता रहे हैं, अगर आप पासवर्ड भूल जाते हैं या फिर यूजर नेम भूल जाते हैं तो यहाँ पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद आपके सामने यूजर नेम का ऑप्शन आएगा, जिसे आप पासवर्ड भूल जाते हैं तो यहाँ यूजर नेम डालेंगे, फिर आगे सेंड करेंगे, फिर आपके ईमेल आईडी पर या मोबाइल नंबर पर आपको ओटीपी जाता है, उसके बाद आप आगे अपना पासवर्ड चेंज कर सकते हैं। या फिर अगर आप यूजर नेम भूल जाते हैं तो आपको यहाँ पर आपका कंट्रोल नंबर डालना होता है। जब भी आप अप्लाई करते हैं तो अप्लाई करने के क्रम में आपको एक कंट्रोल नंबर दिया जाता है। कंट्रोल नंबर के बारे में हम लोग बहुत बार वीडियो में बात कर चुके हैं, तो ये लंबा टॉपिक हो जाएगा, तो उसको आप देख लीजिएगा। यहाँ पर फिर आप लॉगिन करेंगे अपना यूजर नेम और पासवर्ड डाल करके। लॉगिन करने के बाद आपका जो आगे का प्रोसेस होगा वो सेम ही होता है, काफी आसान सा प्रोसेस है। आपको सारे अपने डॉक्यूमेंट्स अपलोड करने पड़ते हैं। अपलोड करने के बाद आपको पेमेंट करना पड़ता है। पेमेंट करने के बाद आपको थोड़ा वेट करना पड़ता है, आपका एडमिशन कंफर्म जब तक नहीं हो जाता है, ठीक है। और एडमिशन कंफर्म नहीं होता है तो इसके ऊपर भी बहुत सारे वीडियोस बनाए जा चुके हैं। वैसे 99% लोगों का एडमिशन कंफर्म हो जाता है, 1% ही होता है जिनके साथ प्रॉब्लम होता है। आप जब भी डॉक्यूमेंट्स अपलोड कीजिएगा तो कोशिश कीजिएगा कि आप हार्ड कॉपी को, मतलब उसको स्कैन करके आपका जो जैसे रिजल्ट है, रिजल्ट को स्कैन करके ही अपलोड कीजिएगा, सारा चीज़ क्लियर होना चाहिए। इस क्रम में आपका कई बार रिजेक्ट भी कर दिया जाता है, फिर से आपको डॉक्यूमेंट्स अपलोड करना पड़ता है। ऐसा प्रॉब्लम हो चुका है पहले, तो आप उसको ध्यान में रखिएगा। बाकी अगर आपको कुछ इंस्ट्रक्शन चाहिए, आप पहली बार इग्नू में ज्वाइन कर रहे हैं तो आपको ये सारे instruction to fill application form online, ये सारा चीज़ पढ़ लीजिएगा। काफी आसान है, आपको हंड्रेड के बी के अंदर ही आपको ये सारे डॉक्यूमेंट्स अपलोड करने होते हैं, जिससे आपको इंस्ट्रक्शन दिया गया है। ये इंस्ट्रक्शन आप देख लीजिएगा ताकि आपको बाद में प्रॉब्लम ना हो। आप payment credit card, debit card, net banking और यूपीआई के थ्रू भी कर सकते हैं। तो यही सारा चीज़ है। रिफंड फी का भी इसमें कुछ पॉलिसी है, आप ये सारा चीज़ देख सकते हैं। बाकी उसके बाद आपके पास एडमिशन से जुड़े हुए कुछ सवाल होंगे तो आप एडमिशन एफएक्यू पर आएंगे। एडमिशन एफएक्यू पे आने के बाद आपके सामने बहुत सारे ऑप्शंस आ जाते हैं। ये सारे ऐसे सवाल हैं जो स्टूडेंट को बार बार आते हैं, और ये सवाल इसलिए इग्नू के साइट पर पुट किया गया है ताकि आपको कोई प्रॉब्लम बाद में ना हो। आप ये सारा चीज़ देख लेंगे, जो भी आपका सवाल हो यहाँ पे आपको सारा आंसर मिल जाएगा। तो यही था। अगर आपको प्रोग्राम के बारे में इंफॉर्मेशन चाहिए तो प्रोग्राम इन्फॉर्मेशन पर क्लिक करेंगे। प्रोग्राम इन्फॉर्मेशन क्लिक करने के बाद जैसे आपको बीएजीएच प्रोग्राम में इंग्लिश ऑनर्स में एडमिशन लेना है तो यहाँ पर आप सर्च करेंगे BAEGH। यहाँ पर आपके सामने BAEGH आ गया। यहाँ पर रीड मोर पर या फिर इस पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद जो पोर्टल ओपन होगा, वहाँ पर आपको सारा इन्फॉर्मेशन दिया गया है। जैसे इंग्लिश ऑनर्स के बारे में बात करें तो ये प्रोग्राम टाइप बताया गया कि डिग्री प्रोग्राम है, ओपन डिस्टेंस लर्निंग है, तीन ईयर का, थ्री ईयर का कोर्स है आपका। उसके बाद फिर आपका मीडियम स्पेशलाइजेशन सारा चीज़ें डिस्क्रिप्शन दिया गया है, एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया भी दिया गया है। आपको भी बैचलर डिग्री प्रोग्राम करते हैं तो आपको प्लस टू होना कंपलसरी होता है। उसके बाद फिर आपको आ, कितना फी लगेगा, थर्टी एट हंड्रेड पर ईयर लगेगा आपको। और ये एग्जाम रजिस्ट्रेशन फी आपका दो सौ लगेगा, यानी आपको चार हज़ार एक बार लगेंगे। उसके बाद आपका जो एग्जामिनेशन फी होता है वो भी आपका ऑलमोस्ट दो, पहले डेढ़ सौ होता था, अब आपका दो सौ हो गया है, टू टू हंड्रेड। यहाँ पर आपके जहाँ जहाँ रीजनल सेंटर और स्टडी सेंटर में ये प्रोग्राम के लिए मतलब आप कर सकते हैं, ये सारा लिस्ट दिया गया है, जहाँ भी इस पर भी बिलोंग कर सकते हैं। आप कंट्रोल एफ करके सर्च करेंगे तो आपको सारा नोटिफिकेशन यहाँ पर डिटेल्स मिल जाएगा। यही सारी चीज़ें हैं जो कि आपको प्रोग्राम के बारे में जानने में बाद में कुछ प्रॉब्लम ना हो, आपको समझ में आ जाता है कि क्या क्या चीज़ें हैं। उम्मीद है ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहा होगा। अगर आपके लिए वीडियो हेल्पफुल रहा तो इस वीडियो को लाइक कर सकते हैं और इस चैनल के साथ जुड़ सकते हैं। Thanks for watching.